Hello my dear friends, मैं हूं आपका दोस्त मनीष और आप देख रहे हैं wealth pool. दोस्तों, इस चैनल पर हम share market में बिगनर्स को होने वाली प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के वीडियोस बनाते हैं। साथ ही share market के बेसिक लर्निंग वीडियोस भी इस चैनल पर हम रेगुलरली अपलोड करते रहते हैं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो wealth pool चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिएगा, जिससे कि आपसे कोई वीडियो मिस ना हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Future and options में share बाई सेल करने पर कौन कौन से चार्जेस लगते हैं। इस वीडियो में सभी चार्जेस डिटेल से एक्सप्लेन किए जाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ब्रोकरेज चार्जेस की, जो कि Future and options दोनों में सेम चार्जेस लगते हैं। इसमें आपको 20 रुपीज़ पर एग्जीक्यूटेड ऑर्डर या 0.25%, इन दोनों में से जो कम चार्ज होगा वह लगेगा। अब हम सिक्योरिटीज़ ट्रांजैक्शन टैक्स की बात करते हैं, जिसे STT charges भी कहते हैं। STT charges only share sell करते टाइम ही लगता है। फ्यूचर्स में STT charges share sell करने पर 0.01% लगेगा और Options में STT charges sell करने पर प्रीमियम पर 0.05% चार्ज लगेगा। अब हम ट्रांजैक्शन चार्जेस की बात करते हैं। Future trading के लिए ये चार्जेस टोटल टर्नओवर का 0.00185% लगेगा, जबकि Option trading में ये चार्ज प्रीमियम वैल्यू पर लगेगा, जो कि 0.05% लगेगा। डीमेट ट्रांजैक्शन या DP charges future and option दोनों टाइप की trading पर कोई चार्ज नहीं लगेगा। GST charges की बात करें तो वह 18% लगेगा। इस GST charges में ब्रोकरेज चार्जेस, ट्रांजैक्शन चार्जेस और सेबी चार्जेस अलग से लगते हैं। सेबी चार्जेस की बात करें तो Future and options दोनों trading के लिए 1 करोड़ पर 5 रुपये लगेंगे। और फाइनली स्टाम्प ड्यूटी के चार्जेस की बात करें तो स्टाम्प ड्यूटी हमेशा बायर्स को पे करनी पड़ती है। फ्यूचर्स में स्टाम्प ड्यूटी टर्नओवर वैल्यू का 0.002% लगता है और Options में स्टाम्प ड्यूटी प्रीमियम वैल्यू पर 0.003% लगता है। दोस्तों, मैंने डिलीवरी और इंट्राडे में कौन कौन से चार्जेस कितने कितने लगते हैं, इस पर मैंने अलग से एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है। आई बटन में या इस वीडियो के एंड में वह वीडियो आपको मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो wealth pool चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। दोस्तों, अगर आप फाइनेंशियल बुक्स पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में कुछ बेस्ट फाइनेंशियल बुक्स सजेस्ट की हुई है, आप चाहे तो वह बुक्स परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही और पावरफुल कंटेंट के साथ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।